इस चैप्टर के अंदर हम देखेंगे the power of ratios and proportions in algebra. Ratios और Proportions क्या होती हैं, और बेसिकली जब आप स्टैटिस्टिक्स की बात कर रहे होते हैं तब भी ये पावर ऑफ ratios बड़ी मैटर करती है, यानी कि ratios. रेशो क्या होती है कि मेरे पास कितने और तुम्हारे पास कितने पैसे हों और एक का कितना हिस्सा तुम्हें गया है, यानी कि प्रोपोर्शन कितनी तुम्हारे पास है कितनी मेरे पास है। अब आपको अगर ये रूहों रूहों वाली बातें लग रही हैं तो मैं भी आपको बता देता हूँ कि ये किस तरीके से मैटर करता है। Ratios क्या होती हैं? जब आप किसी भी एक वैल्यू को रेशो में लिखते हैं तो आपके पास ये कॉलन का साइन आता है। मैं एक मिसाल देता हूं आपको, हम सिंप्लीफाई कैसे करते हैं ratios को और ratios को पढ़ते कहते हैं। Ratio compare two quantities by division. दो क्वांटिटीज को बाय डिवीजन आप जब चेक करते हैं तो उसको हम रेशो बोलते हैं। When writing ratios, it, it is an, uh, it's important to keep the order consistent and simplify them as much as possible. Ratio को भी सिंप्लीफाई किया, सिंप्लीफाई किया जाता है as we did with the fractions. तो फ्रैक्शंस को जिस तरह हमने सिंप्लीफाई किया इसी तरह रेशो को भी करते हैं। For example, the ratio of eight oranges to four apples can be written as eight ratio four, ठीक है। लेकिन अगर उसको सिंप्लीफाई किया जाए तो वो दो रेशो एक बनती है। मिसाल आपको मैंने दी, अभी आपको ये मिसाल जो है मैं इसको और भी डिटेल में समझाता हूँ ताकि आपको ये बात क्लियर हो जाए कि किस तरीके से रेशो जो है वो हमारी मैटर करती है। अब यहाँ पे अगर आप गौर करें, हमारे पास हैं आठ माल्टे यानी कि ऑरेंज, और हमारे पास हैं जनाब चार एप्पल्स। हमने क्या करना होता है, जब कोई ऐसी बात लिखी जाए तो हम इसको सिंपली एट रेशो, ये जो कॉलन का साइन है जब दो डिजिट्स के दरमियान आएगा ये रेशो कहलाती है, फोर ऐसे लिख देंगे। लेकिन अगर आप गौर करें तो हम इसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं। कैसे सिंप्लीफाई कर सकते हैं? ये चार जो है ये भी दो पे डिवाइड हो रहा है, आठ भी हो रहा है। तो अगर हम चार और आठ को दो पे डिवाइड करें so it would be easier for us, ठीक है। दो पे डिवाइड हो रहा है, हम इसका ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइसर ढूंढ रहे हैं, जीसीडी। जीसीडी याद है आपको, मैंने बताया था, जीसीडी इसका ढूंढ रहे हैं टू सिंप्लीफाई इट। हमारे पास पहला आ गया दो, एक पे तो होंगे डिवाइड लेकिन फर्क नहीं पड़ेगा। फिर अगला है हमारे पास चार, चार भी चार पे डिवाइड हो रहा, आठ भी, ठीक है। अब आपको पता है जब चार दो बार आठ है तो हम इससे आगे मूव नहीं करते ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर पे। तो इसको मैं इसी तरीके से अगर इसको सिंप्लीफाई करूं तो मैं चार पे डिवाइड करूंगा दोनों साइडों को, इसको भी चार पे और इसको भी चार पे। तो जो मेरे पास आंसर आएगा चार दो बार आठ, चार एक बार चार। जो हमारे पास रेशो बचती है सिंप्लीफाई करने के बाद दैट इज टू रेशो, ये मैं डॉट लगा रहा हूं, वन। इसका मतलब है टू रेशो वन का क्या मतलब है? अगर आप गौर करें कि अगर आपके पास एक एप्पल है तो आपके पास ऑरेंज दो होंगे, सेम यही चीज़ है। अगर चार एप्पल हैं तो ऑरेंजेस आठ होंगे, अगर आपके पास आठ एप्पल हैं तो ऑरेंजेस उससे डबल यानी कि सोलह होंगे। इसी तरीके से अगर ये सोलह हैं तो ये बत्तीस होगा, ठीक है। सो इस तरीके से आपके पास ratios बहुत मैटर करती हैं whenever you are working on something. मैं इसकी मिसाल ऐसे देता हूँ, अगर आपकी एक क्वेश्चन के अंदर या एक डेटा के अंदर आप देखते हैं कि मेल्स जो हैं वर्सेस अगर हम फीमेल्स देखें, ठीक है, अब अगर इसका अंदाज़ा लगाएं तो इनकी रेशो यूजुअली कहते हैं कि आपके पास फाइनल जो डेटा का एनालिसिस आता है वो ये बताता है कि अगर मेल की एज चार है, चार ईयर्स है, तो फीमेल की एज जो है वो दो होगी, यानी कि मेल की एज फीमेल की एज से आधा है। इसका मतलब है जब हमारे पास कुछ ऐसी रेशियो दो कंपैरिजन्स आ जाते हैं दो कॉलम्स के इन अ डेटा, तो हम उससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर एक की वैल्यू हमारे पास है तो हम दूसरे की इंप्यूट कर सकते हैं। That's the main thing. For example मेरे पास अगर मेल्स की एज है बत्तीस, तो इसका मतलब है उस वक्त उस फीमेल की एज जो है वो सोलह होगी। Maybe they are sisters and brothers, maybe they are husband and wives, maybe they have some other relations और अ क्लास और whatever we have collecting the data from. So बत्तीस, अगर यहाँ पे मैं सोलह लिखता हूँ मेल की एज तो इसकी होगी आठ, क्योंकि हमारे पास रेशो चार बाय दो की है। अगर मैं चार बाय दो को भी डिवाइड करूँ तो ये एक और ये दो, यानी कि टू रेशो वन आती है male versus male ratio female की इन अ डेटा सेट। तो ये जो हमारे पास चीज़ आती है इसको हम रिलेशनशिप भी बोलते हैं, डिपेंडेंस भी बोलते हैं, ठीक है। सो समटाइम्स आपके पास इस तरह की ratios आती हैं which you have to define in your data set, और ये रेशो जो हैं बड़ी मैटर करती हैं whenever you are working on something, ठीक है। ओके, अब अगली चीज़ जो हमारे पास आती है that is called equivalent ratio. Equivalent ratio क्या होती है? Equivalent ratios have the same value when simplified even though they may look different. For example, the ratio two ratio one and four ratio two are equivalent because when both are simplified they have the same ratio as two into one. यही चीज मैं आपको समझा के हटाऊं, अभी मैं दोबारा से दिखाता हूं। अब हम देख रहे हैं इक्विवेलेंट रेशो को। यहां पे मैं लिखता हूं इक्विवेलेंट, इक्विवेलेंट रेशो। Ratios का सबसे बड़ा मजा ही ये है कि आप एक के कंपैरिजन में दूसरी रेशो को देख रहे होते हैं। मैंने आपको बताया कि जब मेल की एज टू होगी तब फीमेल की एज वन होगी, ठीक है। इसका मतलब ये भी हुआ ना कि जब मेल की एज चार है फीमेल की दो होने वाली है, जब मेल की एज छः है फीमेल की एज तीन होगी, जब मेल की एज आठ है फीमेल की एज हमारे पास चार होगी। तो इसका मतलब है जितनी भी ratios मैंने यहाँ पे लिखी हैं अगर हम सबको सिंप्लीफाई करें, दो एक बार दो, दो दो बार चार, ये भी दो रेशो वन बन गई, तीन एक बार तीन, तीन तीन दो बार छः, ये भी दो रेशो एक बन गई, चार एक बार चार, चार दो बार आठ, तो ये हमारे पास टू रेशो वन, सभी की सभी ratios बराबर हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जब आप क्वांटिटीज़ को इक्विवेलेंट रेशो के अंदर देखना चाहते हैं, then you have to look into their simplified ratio. अगर कोई बंदा कहता है कि मेरे पास इस वक्त सौ रुपये हैं और तुम्हारे पास हैं पचास रुपये, ठीक है, फिर वो कहता है कि पिछले महीने भी ऐसे हुआ था, मेरे पास दो सौ थे, तुम्हारे पास सौ थे, फिर उससे पिछले महीने भी ऐसा ही हुआ कि मेरे पास तीन सौ थे, तुम्हारे पास था डेढ़ सौ, ठीक है। अक्सर औकात ऐसा ही होता है, जब भी हमारा बिल देने का टाइम आता है, तुम पचास रुपये निकाल लेते हो, सबको सौ सौ डालने पड़ते हैं, तुम निकाल लेते हो तीस रुपये, हमें साठ साठ डालने पड़ते हैं। सो एट दी एंड बात वही है कि तुमसे हम डबल पैसे दे रहे हैं, as compare to you we are paying the double amount, ठीक है। तो इस तरह ratios जो हैं वो हमारी काम करती हैं। होपफुली ये आपको क्लियर हो गया होगा। तो Proportions क्या होती हैं वो देखते हैं। अब Proportions को अगर हम देखें, a proportion in an equation that states two ratios are equal, ठीक है। अब होता क्या है, ये एक इक्वेशन है जो कहती है कि दो रेशो इक्वल हैं। For example, to set up a proportion you need to have four related quantities, four related quantities होनी चाहिए। अब इसकी मिसाल मैं अभी आपको समझाता हूं कि किस तरीके से हमारे पास, आ, इनको हम चेक करते हैं। से फॉर एग्जाम्पल हमारे पास यहां पे एग्जाम्पल आ रही है, if two oranges cost one dollar, how much do six oranges cost? The proportion would be two by one and six by x, where x is the cost of six oranges. ठीक है, अब इसको हम Proportions को किस तरीके से देखते हैं और, अ, किस तरीके से हम रिजॉल्व करते हैं वो हम चीज़ अभी यहाँ पे चेक करते हैं। लेट्स सी, प्रॉब्लम हमारे पास ये है। ये बाय द वे, जब हम Proportions की बा-, ratios की बात करते हैं तो यूनिट दोनों के सेम होने चाहिए। हम यूनिट्स को भी ख्याल रखते हैं। मिसाल के तौर पे मैं पहले आपको बता देता हूँ, अ, जो मैंने अभी आपको ratios की बात की, रेशो में एक इंपॉर्टेंट चीज़ होती है जो इसकी एजम्पशन है कि यूनिट सेम हो। अगर मैं यहाँ पे पैसों की बात कर रहा था तो मैं पी के आर्स की बात कर रहा था दोनों साइडों पे। मैं ये नहीं कह सकता कि मैंने यहाँ पे तीन सौ रुपया दे दिया है, तुम मुझे पकड़ा रहे हो एक यूरो, तो भाई एक यूरो जो है वो तीन सौ पाँच रुपये का इस वक्त। So still that person is giving more money than required. तो यूनिट अगर डिफरेंट होंगे तो ratios काम नहीं करेंगी। इसी तरीके से Proportions भी काम नहीं करेंगी। So let's see the proportional question. मैं कहता हूं कि जो दो ऑरेंजेस हैं वो एक डॉलर के आते हैं, छः ऑरेंजेस मैंने लेने हैं, ये कितने के आएंगे, एक्स, ठीक है। अब इस तरीके से हमने एक्स को फाइंड करना है। एक्स कैसे फाइंड आउट किया जाता है, वो आपने जब इसको रिजॉल्व करना है then you will have an idea कि कैसे होगा। से फॉर एग्जांपल आप क्या करते हैं, ये वाला इस साइड पे ले आते हैं और ये वाला इस साइड पे ले आते हैं। So usually 2 multiplied by x is equal to 6 multiplied by 1 हो जाता है। And then we can resolve this is equal to 2x is equal to 6 divided by 2 divided by 2, तो ये मेरे पास 2 थ्री आर 6 आ जाएगा। इसका मतलब x is equal to 3। अब जब मैं इसको दोबारा प्रोपोर्शन को लिखता हूँ तो अगर दो ऑरेंजेस एक डॉलर के आते हैं देन छः ऑरेंजेस मेरे पास x की वैल्यू 3 है, तीन डॉलर के होंगे, सही है। सो इस तरीके से हमारे पास जो है वो Proportions काम करती हैं कि प्रोपोर्शन किस चीज़ की क्या है और कैसे हम इसको रिजॉल्व करते हैं। यूजुअली ये, अ, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है whenever you are resolving the proportion. यहाँ तक समझ आ गई है आपको? समझ आ गई होगी Proportions क्या होती हैं, प्रोपोर्शन को सेट कैसे किया जाता है। अब अगली चीज़ हम देखते हैं Proportions के अंदर ही। Let's see, we have direct variation. क्या होती है? Direct variation occurs when two quantities increase or decrease together at the same rate. ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, खासतौर पे लीनियर रिग्रेशन के अंदर ये चीज़ जो यूज होती है called direct variation. For example, if y varies directly with x and y is equal to 2 when x is equal to 1, then the equation of direct variation is y is equal to 2x. तो इसको हम डायरेक्ट वेरिएशन बोलते हैं, यानी कि जब एक चीज़ एक गुना बढ़ रही है तो दूसरी चीज़ दो गुना बढ़ रही होगी, ठीक है। मैं आपको इसकी मिसाल दे देता हूँ, सिंपल सी डायरेक्ट वेरिएशन कैसे चलती है आपको भी समझ आ जाएगा। मिसाल के तौर पे मैं यहाँ पे कहता हूँ y is equal to two x, इसका मतलब ये है कि जो एक y है वो दो x के बराबर है, ठीक है। इसकी एक और फर्दर एग्जांपल दे देता हूं कि y जो है इसका नाम है अहमद। अहमद का वेट जो है ये है जनाब आपका 80 केजी, ठीक है। लेकिन दूसरी साइड पे जो x है वो दो गुना उसका वेट हो तो बनता है y का वेट, यानी कि दूसरी साइड पे हम ले लेते हैं शकील भाई को, इनका वेट है 40 केजी। तो इसका मतलब है कि 40 केजी और 80 केजी तब इक्वल होंगे जब शकील भाई का वेट दुगना हो जाएगा। तो वही चीज़ हमने यहाँ पे लिखी है two x is equal to Y, और जब जब x बढ़ेगा तब तब y भी बढ़ेगा, because we make a dependence on each other, ठीक है। तो इस वजह से इसको डायरेक्ट वेरिएशन बोलते हैं। क्यों? क्योंकि दोनों दोस्त हैं, दोनों खुल के खाते हैं, तो जब इसका 41 होगा यहाँ पे 82 हो जाएगा, So that has a direct variation effect on the other one. और ये कब होता है? जब आप लीनियर रिग्रेशन बनाएंगे ना इस तरह का प्लॉट इन फ्यूचर, तो अगर आपके पास इक्वेशन में डायरेक्ट वेरिएशन है यानी कि y is equal to two x, तो आपके पास जब भी एक y होगा x आपके पास डबल हो रही है, जब दूसरा y आ रहा है x और भी ऊपर जा रही है। सो, इस तरीके से आपका कुछ इफेक्ट जो है वो डायरेक्ट वेरिएशन के डबल पे बनेगा। So this is what we are going to see when we are going to learn इंशाल्लाह, uh, लीनियर रिग्रेशन या जो हमारे पास डिफरेंट किस्म के जो आगे आने वाले लेक्चर्स होंगे उनके अंदर मशीन लर्निंग में ख़ास तौर पे। इनवर्स वेरिएशन क्या होगी? Inverse variation happens when one quantity increases while the other decreases, their product is constant. ठीक है, for example if y varies inversely with x and y is equal to 1, then when x is equal to 2, then the equation of inverse variation is x y is equal to 2. अब आपको ये भी अंदाजा होगा कि इनवर्स वेरिएशन का मतलब ये होता है when one quantity increases the other one decreases. अभी इसको हम अंदाजा लगा लेते हैं। अब आपको इसकी मैं बड़ी एक तगड़ी सी एग्जांपल देता हूं कि इनवर्स वेरिएशन क्या होती है। फॉर एग्जांपल आपके पास जो क्वांटिटी है that is for example y is equal to, यहाँ पे जो इनवर्स वेरिएशन की इक्वेशन है 2 ओवर एक्स, ठीक है। अगर आप सिर्फ इसी का अंदाज़ा लगा लें कि एक चीज़ जब बढ़ रही है ना तो दूसरी चीज़ कम हो रही है। से फॉर एग्जांपल अगर y जो है, जो आपके पास पिछली एग्जांपल के अंदर अहमद भाई का वेट था, ये अगर आपके पास 80 केजी है, ठीक है, और दूसरा आपके पास शकील भाई का वेट है विच इज़ 40 केजी। अब जब अहमद का वेट बढ़ेगा ना ऊपर को, फॉर एग्जांपल ये हो जाता है ट्वेंटी के, ट्वेंटी के जी मोर, तो ये 100 के इक्वल हो जाता है। आप यही माइंड में रखें कि फिर इसका 10 के जी कम हो जाना है, दिस वुड बी 30 के जी। आप ये अंदाज़ा लगा लें कि पहले दोनों मिलके खाते थे, अब जो अहमद है वो शकील का आधा खाना खा रहा है, तो शकील बेचारा कमज़ोर हो रहा है, या कोई और वजह भी हो सकती है शकील की कमज़ोरी की, जुदाई का असर भी हो सकता है, and there are many other things. So इस वजह से ये आपको मद्देनज़र रखना होगा कि कैसे आपकी इनवर्स वेरिएशन काम करती है। So this, this was about आपका जो, अ, लेक्चर था on proportions and ratios. Ratios और प्रोपोर्शन कुछ इस तरीके से काम करती हैं। I know it's very simple, लेकिन आपको मैं इस वजह से ये इंपॉर्टेंट चीज़ें बता रहा हूँ क्योंकि in machine learning you are going to learn this and you are going to apply these actions on real way. So please इनको नोट करते जाएं और ये ब्लॉग को ज़रूर पढ़ें, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में अगेन दिया हुआ है। अब अगले चैप्टर पे हम मूव करेंगे और उस चैप्टर पे मूव करने से पहले आपसे मेरा एक क्वेश्चन ये है, क्या आपने ब्लॉग के अंदर या जो मैंने आर्टिकल लिखा है pre algebra के ऊपर जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसकी सारी एक्सरसाइजेज कर ली हैं कि नहीं? मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।